बाजार में कपास की कमी के कारण कीमतों में लगातार तेजी देखी जा रही है। मौजूदा सीजन में कपास की कीमतें न्यूनतम समर्थन मूल्य से तीन फीसदी अधिक हो गई हैं और विशेषज्ञों का कहना है कि भविष्य में कीमतों में और उछाल हो सकता है। कपास की कीमतों में बढ़ोतरी के पीछे कई कारण हैं। दरअसल इस खरीफ सीजन में किसानों ने 11 लाख हेक्टेयर कम क्षेत्र में कपास की बुवाई की है। इसके अलावा महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश जैसे प्रमुख कपास उत्पादक राज्यों में भारी बारिश ने कपास की फसल को गंभीर नुकसान पहुंचाया है। पंजाब में भी पिछले साल की तुलना में कपास की बुवाई में कमी आई है। बीते साल कपास की फसल में सुंडी कीट के प्रकोप के कारण किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ा था, जिससे उपज में गिरावट आई थी। इस स्थिति के कारण किसानों को लागत भी निकालने में कठिनाई हुई थी। इस साल किसानों का कपास की खेती से मोहभंग नजर आता हुआ दिखाई दिया है, जिसका असर मौजूदा सीजन की बुवाई में दिखा है। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के अनुसार 2 सितंबर 2024 तक देशभर में कपास की खेती 111.74 लाख हेक्टेयर में की गई है, जो पिछले साल की 123.11 लाख हेक्टेयर से लगभग 11 लाख हेक्टेयर कम है। थोक मंडियों में कपास की कीमतें तेजी से बढ़ रही हैं। सूरत और राजकोट की थोक मंडियों में कपास की औसत कीमत 7,525 से 7,715 रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गई है। अमरेली मंडी में कपास की कीमत 7,450 रुपये प्रति क्विंटल है। चित्रदुर्गा मंडी में कपास की अधिकतम कीमत 12,222 रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गई है। केंद्र सरकार ने 2024 से 25 सीजन के लिए कपास की MSP में 501 रुपये की बढ़ोतरी की है। मीडियम स्टेपल कैटेगरी के लिए MSP अब 7,121 रुपये प्रति क्विंटल है, जबकि लॉन्ग स्टेपल कैटेगरी के लिए यह 7,521 रुपये प्रति क्विंटल हो गया है। मंडी में कपास की औसत कीमत और MSP के बीच का अंतर बढ़कर 300 से 400 रुपये प्रति क्विंटल हो गया है। इस बढ़ते अंतर के साथ आने वाले दिनों में कपास की कीमतों में और उछाल की संभावना है, जो किसानों और बाजार के लिए एक नई चुनौती पेश करेगा। Bureau report, market times TV.